16 जून के श्रोदान में आप सबका स्वागत है। परमात्मा कहते हैं, पवित्रता की शक्तिशाली दृष्टि वृत्ति, देखने का नज़रिया एटीट्यूड द्वारा सर्व प्राप्तियाँ कराने वाले दुख हरता सुख करता बाबा। परमात्मा कहते हैं, तुम भी औरों का दुख हरा खत्म कर सकते हो, खत्म कर सकते हो और तुम भी उनको सुख दे सकते हो, सुख करता बन सकते हो, लेकिन पवित्रता की शक्तिशाली दृष्टि वृत्ति से। साइंस की दवाई में अल्पकाल की शक्ति है जो दुख दर्द को समाप्त कर लेती है, फ़िज़िकल बॉडी का दुख दर्द। लेकिन पवित्रता की शक्ति अर्थात साइलेंस की शक्ति में तो दुआ की शक्ति है। प्योर thoughts की जो है और साइलेंस में अगर आप बैठो तो आप औरों के प्रति आप इम्प्योर thoughts क्रिएट ही नहीं कर सकते हो। अगर आप करते हो तो आपके अंदर शांति नहीं है, आपके अंदर साइलेंस नहीं है। यह पवित्रता की शक्तिशाली दृष्टि व वृत्ति सदाकाल की प्राप्ति कराने वाली है। सदाकाल की प्राप्ति मतलब कि अगर आपने इसकी प्रैक्टिस कर ली है, चाहे जो भी सिचुएशन है, जैसे हमने कल का वरदान सुना, अगर आप कोई भी सिचुएशन है लेकिन आपने और के प्रति वृत्ति, दृष्टि और सोच, संकल्प, बोल प्योर रखे हैं, आप बैक बैक बाइटिंग नहीं कर रहे हो, बैड माउथिंग नहीं कर रहे हो, रिवेंज नहीं ले रहे हो, बदला नहीं ले रहे तो आपके सदा काल के आपको प्राप्ति हो सकती है शांति की प्राप्ति कराने वाली है। इसलिए आपके जड़ चित्रों के सामने ओ दयालु दया करो, है ना, जो भग जाते हैं देवताओं के सामने बोलते हैं ओ दयालु दया करो, कहकर दया व दुआ मांगते हैं। तो जब चैतन्य में ऐसे मास्टर दुख हरता सुख करता बन दया की है, तब तो भक्ति में पूजा की जाती है। हमने अभी इस संगम युग में हमने ऐसे दया और हमने औरों की दुख दर्द को मिटाया है, अपने अंदर के लोभ, अहंकार, ईर्ष्या, घृणा को दबा करके, परमात्मा को अर्पित करके। परमात्मा कहते हैं तुमने जो अभी जो प्रैक्टिस करी संगम युग में, इस कारण से तुम देवी देवता बनते हो और देवी देवता बनने के बाद में जब तुम देवी देवता का पार्ट प्ले करके खत्म कर लेते हो सतयुग त्रेता में, तो द्वापर युग में जब तुम गिर जाते हो उस समय तुम्हारी ये यादगार में भक्त लोग पूजा करते हैं कि अरे आप तो दयालु हो, आप तो ये हो, क्योंकि हमने अभी वो दया औरों को दिखाई है। तो वो यादगार औरों के अंदर रह जाती है, क्योंकि आत्मा मरती नहीं है, आत्मा के अंदर वो भावना, वो कहीं ना कहीं अंदर दया भाव के एक्सपीरियंस रह जाते हैं, जिसको वो पूजा करने के लिए मूर्तियाँ बना करके करते हैं, अरे आप तो दयालु हो, आप तो ये हो। omshanti.